तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नितेश कुमार और स्वागत है फिर से एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप भी IRCTC एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं तो दोस्तों आपको भी पता होना चाहिए कि IRCTC एप्लीकेशन में master list में अपना नाम किस प्रकार से ऐड करते हैं और दोस्तों master list में नाम ऐड करने के क्या क्या बेनिफिट है, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ, इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें। तो चलो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो सिंपली दोस्तों सबसे पहले आप अपना IRCTC एप्लीकेशन को ओपन कर ले। ओपन करने के बाद यूजर आईडी एंड पासवर्ड डाल के लॉगिन कर ले। लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो होगा आपके सामने। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप master list में अपना नाम ऐड करेंगे और क्या-क्या इसके बेनिफिट है। तो चलो दोस्तों मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से master list में अपना नाम ऐड करेंगे या किसी और का नाम ऐड करेंगे। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आपको माई अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे माई master list का ऑप्शन शो हो रहा होगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। जैसा ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस प्रकार का यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है, मतलब कि यहाँ पे हमने एक भी यहाँ पे master list में नाम ऐड नहीं किया है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे master list में नाम ऐड करने के लिए क्या करना होगा, सिंपली यहाँ ऐड पैसेंजर का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसा ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पे कुछ ऑप्शन इस प्रकार के खुल के आ जाएंगे आपके सामने। तो दोस्तों यहाँ पे master list में अपना नाम ऐड करने के लिए कुछ यहाँ पे डिटेल हमारे से मांगा जा रहा है। तो सिंपली दोस्तों जिसका भी आप master list में नाम ऐड करना चाहते हैं सिंपली आप उनका आधार कार्ड ले ले और सिंपली जो आधार कार्ड में डिटेल है बिल्कुल सेम टाइप कर देना है आपको। तो सिंपली किस प्रकार से करेंगे, सिंपली यहाँ पे तो आप देख सकते हो नॉर्मल या दिव्यांग या जनरल लिस्ट है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आपको नॉर्मल सेलेक्ट रहने देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नेम पे क्लिक करना है और जो भी आपका नाम है सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी आप डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप जेंडर है या फीमेल है, यहाँ पे मतलब कि आप जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है, आप पुरुष है या महिला है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप सिलेक्ट कर ले। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है बर्थ प्रेफरेंस, तो दोस्तों यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आपको पता होगा अगर आप सीट बुक करते हैं तो lower middle upper side lower and side middle इन सभी के बारे में आप जानते होंगे। अगर दोस्तों आप तत्काल ticket book करते हैं तो दोस्तों आप इनमें से किसी को सिलेक्ट ना करें, सिर्फ आपको नो प्रेफरेंस पे आपको क्लिक कर देना है। इससे दोस्तों क्या होगा, सिंपली आप जब भी तत्काल ticket book करने जाएंगे तो सिंपली दोस्तों आपका फास्ट यहाँ पे तत्काल ticket book हो जाएगा बिना किसी टाइम वेस्ट के। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे आप नो फूड या आप वेजिटेबल है या नॉन फूड है, नॉन वेज है दोस्तों यहाँ पे आप सिलेक्ट कर ले। सिंपली दोस्तों यहाँ पे मैं नॉन वेज पे क्लिक कर लेता हूँ। उसका दोस्तों यहाँ पे हमारे से आईडी प्रूफ पूछा जा रहा है, सिंपली आपको इस पे क्लिक करना है। उसका दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हो क्या क्या आईडी प्रूफ के तौर पे हम देख सकते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे driving licence, passport, travel document, PAN card, voter ID card Government ID card, student ID card, bank passbook, credit card with photo, Aadhaar ID. तो सिंपली दोस्तों आपके पास इनमें से जो भी उपलब्ध है सिंपली आपको उस पर क्लिक कर देना है। सिंपली मैं यहाँ पे आधार आईडी पे मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपसे सबसे पहले यहाँ पे आप डेट ऑफ बर्थ फिल कर ले, तो सिंपली यहाँ पे मैं फिल कर लेता हूँ। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पे मैंने डेट एंड बर्थ फिल कर लिया है। सिंपली यहाँ पे मैंने आधार आईडी को सिलेक्ट किया और सिंपली यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर को टाइप कर देता हूँ। तो सिंपली दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर को टाइप कर लिया हूँ और सिंपली एड पैसेंजर पे मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं एड पैसेंजर पे क्लिक करता हूं दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो पैसेंजर डिटेल एड सक्सेसफुली, मतलब कि हमारा यहाँ पे ऐड हो चुका है। अगर दोस्तों आप में इस प्रकार का टिक आउट लग जाता है तो मतलब कि आपका जो डिटेल फिल किए हैं वो बिल्कुल सही है। यहाँ पे वेरिफिकेशन हमारा सही हो चुका है, मतलब कि हमारा डिटेल सही है। अब मान लीजिए इसका बेनिफिट हमें क्या मिलने वाले, तो सिंपली दोस्तों होम पे आप क्लिक करेंगे और जो भी आप अपना जर्नी सेलेक्ट करेंगे, जैसा कि आप देख सकते हो मैंने सेलेक्ट कर लिया है। उसके दोस्तों यहाँ पे आप टिकट बुक करने जाएंगे तो यहाँ पे मान लीजिए कंफर्मेशन हम दे देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जब भी आप अपना तत्काल टिकट बुक करने जाएंगे तो सिंपली दोस्तों आपको डिटेल फिल करना नहीं होगा। सिंपली आप एड एक्सटिंग पे क्लिक करेंगे और जिसका भी नाम आप master list में ऐड किए होंगे सिंपली आपको यहाँ पे लिस्ट देखने को मिल जाएंगे। डायरेक्ट आपको टिक आउट करके सिलेक्ट कर लेना है। उसका दोस्तों सिलेक्ट पैसेंजर पे क्लिक कर देना है। सिंपली यहाँ पे उन पैसेंजर का नाम ऐड हो जाएगा और जैसे ही दोस्तों ऐड हो जाता है तो सिंपली आप अपना टिकट बुक कर पाएंगे। अगर दोस्तों आप मान लीजिए तत्काल टिकट बुक करना चाहते हैं तो दोस्तों आप उन्हीं का नाम ऐड करें जिनको आपको तत्काल टिकट काटना है। नहीं दोस्तों अगर आप एक्स्ट्रा नाम को ऐड करके रखेंगे तो दोस्तों आप जब तत्काल टिकट बुक करने जाएंगे तो दोस्तों आपको कंफ्यूजन हो सकता है कि किनका नाम ऐड करना है। इसीलिए दोस्तों आप उनका नाम हटा दें जिनका आप तत्काल टिकट बुक करना नहीं चाहते हैं। master list में हमारा नाम ऐड है तो सिंपली दोस्तों किस प्रकार से हम master list में से अपना नाम हटा देंगे, किस प्रकार से सिंपली आपको बैक चले जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे होम पेज पे आने के बाद सिंपली आपको माई अकाउंट पे क्लिक करना है, माई master list पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों मान लीजिए हमें इन व्यक्ति का नाम हटाना है, सिंपली एडिट पे क्लिक करेंगे, उसका डिलीट का आइकन शो हो जाएगा आपके सामने। सिंपली आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपका यहाँ master list में से नाम डिलीट हो चुका है, यहाँ पे आपका बिल्कुल क्लीन हो चुका है। तो दोस्तों जब आप अपना टिकट बुक करने जाएंगे तो सिर्फ उन्हीं का नाम ऐड करें जिनका आप तत्काल टिकट बुक करना चाहते हैं, नहीं तो बाद में आपको कंफ्यूज हो सकता है कि इनका नाम ऐड करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको इनका टाइम टेबल बता देता हूँ, नहीं तो आपको यहाँ जब master list में आप अपना नाम ऐड करने जाएंगे तो बाद में यहाँ पे ऐड नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे नौ बजकर पचपन मिनट से लेके दस बज के पंद्रह मिनट तक सुबह के बीस मिनट और दस बज के पचपन मिनट से लेके ग्यारह बज के पंद्रह मिनट सुबह के बीस मिनट के यहाँ पे जो टाइम है दोस्तों ये तत्काल बुकिंग के लिए। इसलिए इस टाइम में अगर आप master list में अपना नाम ऐड करने जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपका master list में नाम ऐड नहीं हो पाएगा।
अगर दोस्तों आप tatkal ticket book करना चाहते हैं तो दोस्तों इन दोनों टाइम से पहले आप अपना master list me naam ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी यूजफुल होंगे। अगर यूजफुल होंगे दोस्तों तो वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन घंटी को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हम इसी प्रकार का रिलेटेड वीडियो लेके आते रहते हैं तो सबसे पहले आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन मिले। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो के नीचे कमेंट जरूर करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। तो मिलते हैं दोस्तों इसी प्रकार का रिलेटेड वीडियो लेके बहुत जल्द।